नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अंजना और आप देख रहे हैं the Khabardar news. तो चलिए बढ़ते हैं आज की बड़ी खबर की ओर।
Shambhu border पर बढ़ा तनाव, किसान नेताओं की भी नहीं सुन रहे युवा। देखे Khalistan समर्थक पोस्टर। दिल्ली कूच के चौथे दिन शुक्रवार को भी पंजाब के किसान हरियाणा से सटे शंभू और दाता सिंहवाला बॉर्डर पर डटे रहे। दाता सिंहवाला में शांति रही, लेकिन Shambhu border पर तनाव बढ़ता जा रहा है। यहाँ डेरा डाले कुछ युवाओं के हाथ में Khalistan समर्थक बैनर देखे गए। हालत यह है कि युवा प्रदर्शनकारी अपने नेताओं की भी नहीं सुन रहे हैं और लगातार उपद्रव कर रहे हैं। उन्होंने कई बार बैरिकेडिंग की तरफ बढ़ने की कोशिश की, लेकिन हरियाणा की तरफ से तैनात पुलिस व सुरक्षा बलों ने आंसू गैस के गोले दाग कर उन्हें भगा दिया। हरियाणा की तरफ से की गई किलेबंदी के कारण प्रदर्शनकारी आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं। किसान नेताओं के समझाने के बावजूद वे हंगामा कर रहे हैं। शुक्रवार को वे बार बार नारेबाजी करते आगे बढ़े, लेकिन हरियाणा पुलिस ने आंसू गैस के गोले दाग उन्हें खदेड़ दिया। Khalistan समर्थक अमृतपाल का बैनर बड़े होर्डिंग में लगाते देखे गए लोग। आंसू गैस से बचने के लिए प्रदर्शनकारी गीली बोरियों को लपेटे, मुंह पर मुल्तानी मिट्टी लगा और विशेष तरह के ऐनकें पहन आगे बढ़ने का प्रयास करते और आंसू गैस के गोले गिरने के बाद लौट आते। सबसे बड़ी चिंता वहां Khalistan समर्थक पोस्टरों का होना है। हरियाणा पुलिस ने लगाए सीसीटीवी कैमरे में चौंकाने वाली तस्वीरें सामने आई हैं। इसमें कुछ प्रदर्शनकारी Khalistan समर्थक अमृतपाल का बैनर बड़े होर्डिंग में लगाते देखे गए। बता दें कि Khalistan समर्थक अमृतपाल सिंह इन दिनों असम की जेल में बंद हैं। 23 अप्रैल 2023 को उसे मोगा के पास एक गुरुद्वारे से गिरफ्तार किया गया था। अमृतपाल पर आईएसआई कनेक्शन, विदेश से फंडिंग, अवैध हथियार और Khalistan समर्थक होने पर केस दर्ज किया गया था। फरार होने के बाद कुरुक्षेत्र में भी अमृतपाल ने शरण ली थी। बाद में उसे मोगा से गिरफ्तार कर लिया गया था। दिल्ली कूच में उगराहां गुट भी उतरा। अभी तक दिल्ली कूच से दूरी बनाए रहे भाकियू ने समर्थन देने का फैसला किया है। शुक्रवार को संगठन के पंजाब अध्यक्ष जोगिंदर सिंह उगराहां ने पांच सदस्यीय कमेटी से बैठक के बाद इसकी घोषणा की। कहा कि भाकियू उगराहां के सदस्य सत्रह व अठारह फरवरी को पंजाब भाजपा अध्यक्ष सुनील जाखड़, पूर्व मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह व भाजपा के वरिष्ठ नेता केवल सिंह ढिल्लों के आवास के समक्ष धरने देंगे और पंजाब भर के टोल प्लाजा भी फ्री करवाएंगे। हरियाणा के कुछ संगठन भी किसानों के समर्थन में आ रहे हैं। भाकियू के अध्यक्ष गुरनाम सिंह चढूनी ने कहा कि हम किसानों की मांगों का समर्थन करते हैं। Shambhu border इसलिए नहीं गए कि कोई बुलाएगा तो जाएंगे।
अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात एक ऐसी ही बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए द khabardar news.
अपने सपनों का घर बना रहे हैं? एपी कंस्ट्रक्शन सॉल्यूशंस आपके लिए तैयार है। मजबूत सिविल इंजीनियरिंग से लेकर आकर्षक वास्तुकला और विशेषज्ञ वास्तु परामर्श तक हम आपके सपने को साकार करते हैं। वास्तुकला, वास्तु और हुनर इतने बढ़िया। दिए गए नंबर पर कॉल करें और अपने घर के डिजाइन को चमकाएं।
Please visit the Mountain Cafe and Bakery for fast food nearby Sohagi Bypass.
Shifting की टेंशन अब no tension Shift Go Packers and Movers है ना, जो आपके घर के पूरे सामान के साथ आपकी बाइक व कार को सुरक्षित एवं जिम्मेदारी के साथ आपके घर तक पहुंचाता है। तो अब देर किस बात की, आज ही संपर्क करें double eight two one triple zero seven one seven.